Hi, welcome to P S village India TV. तो आज का जो वीडियो है again that is on fishes and birds. तो मैं एक पेट शॉप में गया था, तो वहाँ पे काफ़ी अच्छे फिशेस के कलेक्शंस मुझे दिखे, एक्वेरियम फिशेस, और कुछ बर्ड्स भी थे और कुछ कैट्स, Persian Cats भी थे। तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा wonderful and beautiful aquarium fishes. तो जो आपके सामने है अभी ये प्लांटेड टैंक है। प्लांटेड टैंक मतलब इसके अंदर ज़िंदा ग्रीन हर्ब्स और ग्रीन प्लांट्स होते हैं, जो अंडर वाटर प्लांट्स जिसको हम कहते हैं। तो और ये सामने कुछ आप लोगों को दिखाई दे रहा है एंजल फिशेस, बहुत ही अच्छा कलर में और बहुत ही अच्छा साइज़ में, एकदम मैच्योर स्टैंडर्ड साइज़ बहुत ही। और टैंक का जो सेटअप है वो भी काफ़ी ब्यूटीफुल है। एक ओल्ड जो मिस्र के जो बुद्ध का इमेज है, उस इमेज को इधर रिक्रिएट करने की कोशिश किया गया है। बहुत ही अच्छा सेटअप है टैंक के अंदर। तो और टैंक के अंदर फिशेस की हेल्थ भी काफ़ी अच्छी है। और ये है एक प्लांटेड टैंक। इस टैंक का भी जो आर्किटेक्चर है, जो डिज़ाइन है, काफ़ी आई कैचिंग है। और उसमें जो फार्न्स लगे हुए हैं, एक ड्रिफ्ट वुड के चारों ओर जो फार्न्स लगे हुए हैं वो भी काफ़ी ग्रीन है। और जो ग्रासेस लगाया गया है, जो बेस पे जो कारपेट एरिया पे जो ग्रीन ग्रासेस लगाया गया है वो भी काफ़ी हेल्दी और ग्रीन है। ये आप फर्न्स वगैरह देख सकते हो जो ड्रिफ्ट वुड के चारों ओर लगा हुआ है। उसके अंदर है आपके बहुत सारे अंडर वाटर प्लांट्स। तो और जो छोटे प्रजाति की मछली है वो भी टैंक की शोभा को बढ़ा रहा है। और इसके बगल में एक और छोटा सा प्लांटेड टैंक, नहीं ये तो बहुत बड़ा सा टैंक था। इसके अंदर भी कुछ ग्रीन प्लांट्स हैं और साथ में कुछ कोरल रॉक्स भी है। तो मुझे टाइगर फिश, फिर ये रेड पैरेट और छोटे मोटे और भी जैसे कि दिखाई दे रहे हैं फिश आपको इसके अंदर भी। ये भी टैंक काफ़ी बड़ा है सेटअप भाई का। तो यहाँ पे एक ऑस्कर भी दिखाई दे रहा है, कलरफुल ऑस्कर्स भी है। तो कोरल रॉक्स का भी जिन्होंने टैंक के अंदर सेटअप किया है काफ़ी ब्रिलियंटली किया है और देखने में, और उसके अंदर लाइटिंग जो है वो भी शेड उसका चेंज हो रहा है। तो मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा टैंक का सेटअप और लाइटिंग का सेटअप भी काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पे है बेटा फिशेस, फाइटर फिशेस। तो ये ग्लास के बाउल के अंदर रखे हुए हैं, डार्क ब्लू कलर के, कलर बहुत अच्छा आया है फाइटर फिश का। तो अभी ये थोड़ा सा शांत बैठा हुआ है इसलिए इसका खूबसूरती दिखाई नहीं दे रहे हैं, लेकिन ये देखने में काफ़ी, इसके बगल वाला जो है वो काफ़ी एक्टिव है। तो आप लोग उसका ब्यूटी को आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। बहुत ही अच्छा तरीके से अपने फिन्स को स्प्रेड कर रही है, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। हम्म।
तो आगे बढ़ते हुए यहाँ पे एक Persian Cat वाइट कलर की, ये है पर्शियन बिल्ली। इसका जो हेयर है बॉडी में काफ़ी लंबे लंबे हैं और उसका टेल भी काफ़ी सॉफ्ट और देखने में बहुत प्यारा लगता है टेल की वजह से। पर्शियन कैट्स मुझे भी बहुत पसंद है। और फिर मछली की टैंक की तरफ बढ़ते हुए यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा मॉली फिशेस, सिमिलर कलर के मॉली फिशेस, काफ़ी हेल्दी और सेम साइज़ के, बहुत ही प्यारे प्यारे। और फिर एक और कैट, Persian Cat, ये भी काफ़ी हेल्दी दिख रहा है मुझे, बहुत मोटा और बहुत ही क्यूट। उसके जो फर क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छा फर क्वालिटी है। तो ये कैट, और उसके बगल में कैट ओनर की गोदी में कैट बहुत ही खुश लग रही है मुझे कैट। हाय मिमी, म्याऊं। <laughs> तो ये Persian Cat का भी भाई के पास कलेक्शन है अच्छे खासे। तो फिर आते हैं मछली की तरफ। यहाँ पे कुछ गोल्ड फिशेस, गोल्ड फिशेस की कलरफुल वैरायटीज़, मल्टी कलर में गोल्ड फिशेस मिलेंगे आपको। उसके अंदर जो आर्टिफिशियल प्लांट वगैरह है वो भी देखने में काफ़ी अच्छा है। एक और वाइट कलर के Persian Cat. आज के ज़माने में पर्शियन कैट्स इंडिया में काफ़ी पॉपुलर हो रहे हैं। जो लोग अपार्टमेंट्स में रहते हैं, जो डॉग एफर्ट नहीं कर पाएंगे क्योंकि डॉग्स समटाइम थोड़ा सा नॉइज़ भी होते हैं और उनकी स्पेस भी ज़्यादा चाहिए होता है। लेकिन अगर कोई आप कैट्स के शौक़ करते हैं तो आप छोटे से अपार्टमेंट में अपने फ्लैट में कैट्स को आराम से रख सकते हैं। और पर्शियन कैट्स तो रियली ब्यूटीफुल है, देखने में भी काफ़ी क्यूट लगते हैं। और वंस अगेन यहाँ पे इस टैंक के अंदर बहुत सारे मिल्की कोई, नॉट ओनली मिल्की, यहाँ पे कलरफुल कोईज भी है। इसको बोलते हैं जापानीज़ कोई कार्प। इस फ़िश को, पर्टिकुलर फ़िश को कोई कार्प कहा जाता है। तो अच्छे साइज़ के कोई कार्प है भाई के शॉप में। और यहाँ पे एक्वेरियम्स वगैरह भी सेल होते हैं, जो लोग एक्वेरियम लेना चाहते हैं ले सकते हैं। और देखिए इसके अंदर कुछ टेट्रा वैरायटी के फिशेस, टेट्रा फिशेस, और टैंक के अंदर एक green plant, alive green plant, कोई आर्टिफिशियल नहीं है, ये भी एक प्लांटेड टैंक ही है। इसके अंदर एक रख दिया गया है हरा घास और उसके चारों ओर टेट्रा फिशेस, और नीचे एक ड्रिफ्ट वुड का सेटअप भी बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। उसके ऊपर ये ज़ेबरा डेनियो, डेनियोस, ये लोग भी काफ़ी अच्छे होते हैं। थोड़ा बॉडी का जो उनका कलर है काफ़ी ब्राइट होता है। एक प्लांटेड टैंक ही है, उसके अंदर ग्रीन प्लांट्स के चारों ओर, और कुछ ये यहाँ पे गप्पी फिशेस भी दिखाई दे रहे हैं, कलरफुल गप्पी फिशेस।
तो और जो मेरा सबसे favourite topic that is bird. भाई के सेटअप पे कुछ नए पाइड कोकाटेल का कलेक्शन भी आया हुआ है। ये कोकाटेल भी बहुत स्मार्ट और बहुत ही इंटेलिजेंट और क्यूट, देखने में भी बहुत सुंदर होते हैं बर्ड। और उनके जो हेड पे एक ताज होता है वो समटाइम जब गुस्से में होते हैं या पता नहीं प्यार में होते हैं तो उसका जो सर का जो टफ्ट है वो स्ट्रेट हो जाता है और कभी-कभी स्प्रेड भी कर देते हैं वो, उसका जो क्रेस्ट है सर के ऊपर है वो। तो ये है कॉकटेल, पाइड कॉकटेल। कॉकटेल में भी बहुत सारे म्यूटेशंस में आते हैं कॉकटेल। तो जैसे सबसे कॉमन कॉकटेल होते हैं आपके लुटिनो कॉकटेल है, आपके क्रीम क्रीमिनो कॉकटेल है और ये है पाइड कॉकटेल। ये थोड़ा सा कॉस्टली वैरायटी में आते हैं और बहुत ही हेल्दी क्वालिटी में मुझे दिख रहा है ये बर्ड। यहाँ पे भाई के पास अभी नया नया स्टॉक आया है। तो वंस अगेन गोल्ड फिश देखिए कितना हेल्दी और उसका जो कलर काफ़ी ब्राइट और चमक रहा है। उसके साथ में एक ब्लैक कलर का गोल्ड फिश भी है। गोल्ड फिश बहुत जो मतलब एक्वेरियम फील्ड में जिसका नॉलेज नहीं है वो भी <laughs> बता देगा कि ये गोल्ड फिश है, क्योंकि गोल्ड फिश का जो पेट है ना काफ़ी फुला हुआ एकदम गोलू मोलू सा रहता है। तो गोल्ड फिश बहुत ही एक पॉपुलर फिश वैरायटी है एक्वेरियम फिश के वर्ल्ड में। यहाँ पे और कुछ कोई कार्प्स, तो एक्वेरियम का सेटअप भी भाई के यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा है। ये once again tin foil barbs, और टिन फॉइल बर्ब के साथ भाई ने कुछ ये गुर्रामी भी रखे हुए हैं, गुर्रामी के भी फिशेस रखे हुए हैं टिन फॉइल के साथ। मुझे अभी टिन फॉइल काफ़ी शांत नज़र आ रहा है, लेकिन ये लोग एक्चुअल में इतना शांत है नहीं, काफ़ी एग्रेसिव वैरायटी में आते हैं ये लोग। और ये फिर से गोल्ड फिश के एक्वेरियम। ये जो नीचे का जो bright yellow and reddish colour का जो मुझे आ, सी प्लांट दिखाई दे रहा है वो वो काफ़ी अट्रैक्टिव लगा मुझे। आजकल जो एक्वेरियम एक्सेसरीज़ में बहुत सारी चीज़ें आने लगे नए नए, जो आपको एकदम नेचुरल टाइप के लुक भी देते हैं। और इसके अंदर है भाई के बहुत सारे ऑस्कर्स है और कलरफुल ऑस्कर्स भी दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे, मेलन कलर के, येलो कलर के, वाइट कलर के। गुर्रामी भी है, बहुत ही यूनिक यूनिक कलर के आपको ऑस्कर्स मिलेंगे। ऑस्कर फिश भी बहुत सुंदर होते हैं देखने में और काफ़ी हार्डी भी होते हैं। किसी भी टैंक में आपको ये ऑस्कर फिश दिख सकेगा अब। और ये फिर टाइगर बार्ब्स, और इसके साथ है कुछ विडो, इसको कहते हैं विडो टेट्रा।
और यहाँ पे एक और जायंट पिराना, पिराना फ़िश भी देखने में काफ़ी सुंदर लगते हैं। उसके साथ में है शार्क, ब्लैक शार्क, और उसके बगल में अल्बिनो शार्क। तो इस टैंक में भाई ने बिग साइज़ के फिशेस को रखे हुए हैं। कैमरे में थोड़ा छोटा दिख रहा है लेकिन ये एक्चुअल में है काफ़ी, मैं जब देखा था उसको नज़दीक से तो मुझे काफ़ी बड़ा लगा। और उनकी दुकान का शान, उनका सबसे favourite the tiger, the king Persian cat, ये बहुत ही मतलब बिग साइज़ में है और बहुत ही अच्छा उसका जो फर क्वालिटी है, उसके जो हेयर्स है बॉडी में बहुत ही लंबे लंबे हैं और कोटिंग उसका काफ़ी मुलायम है और उसका हेड साइज़ भी बहुत बड़ा है। ये उनकी दुकान का सबसे किंग साइज़ Persian Cat है। ये एक बिल्ला है, उसका डेढ़ साल एज है। तो अभी तो ये बहुत शांत से बैठा हुआ है, लेकिन जो उसका हैंडलर है, जो भाई उसको प्यार कर रहे हैं, वो भाई बता रहा था कि ये जो किंग कैट है, बिल्ला है, बहुत ही ज़्यादा डेंजरस है। दो दिन पहले उसने बाहर के दो बिल्लियों को मार दिया था फाइट करके। जो जितना शरीफ दिखता है एक्चुअल में इतना शरीफ है नहीं, लेकिन हाँ ह्यूमन के साथ उसका जो फ्रेंडली अटैचमेंट है वो काफ़ी अच्छा है। जो लोगों के साथ वो काफ़ी शांत से रहते हैं, लेकिन बाकी कोई दूसरा बिल्ली अगर शॉप के आसपास भिड़ने का साहस नहीं कर पाता है उसके चलते। ये जब तक शॉप में है तब तक कोई दूसरा इधर एंटर नहीं कर सकता है, उसको तो खैर नहीं। ये किंग Persian Cat बहुत ही प्यारा, देखिए इसका लेग आगे का जो पहिया है, पाँव है, पीछे का जो पाँव है कितना मोटा है और उसका जो कोटिंग है, कोटिंग भी काफ़ी डेवलप्ड है। और यहाँ पे कुछ आपको यहाँ पे कुछ आपको क्रीम कॉकटेल्स, जो कॉमन कॉकटेल्स की वैरायटी वो देखने को मिलता है। तो जो दोस्त मेरे चैनल पे नए हैं तो उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल में रखा हुआ बेल आइकन को प्रेस कीजिए, आप वीडियो को लाइक कीजिए, अगर अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए कुछ गलती किया हो तो, कुछ फिशेस के स्पेसीज के नाम गलत बताया हो या जो आपको उसके बारे में बेहतर नॉलेज हो तो। इससे क्या है मुझे भी कुछ सीखने को मिलेगा, जो मैं नया नया हूँ इस यूट्यूब फील्ड में, तो मैं भी अपने आप को मॉडिफाई कर लूँगा, अपने आप को अपडेटेड कर लूँगा और आप लोगों को इस तरह से नए नए वीडियोस दिखाता रहूँगा, एंटरटेन करता रहूँगा। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और once again subscribe my channel and motivate me. Thank you. जय हिंद।